शेहनास गिल से शादी के सवाल पर सिधाशुकला ने पहली बार दी दिया है ऐसा जवाब जिसे सुनकर होगे सब हैरान हेलो गाइस मैं हुजोती और आप देख रहे हैं बिग हैडलाइन्स बिग बॉस सिरा की बाद सिधाशुकला और शेहनास को और गिल को एक साथ दीखनीकले फैंस बहुत जादा बीस सब रहते वेल फाइनली उनका इंतजार खतम हो चुका है क्योंकि जब सिधाशुकला शेहनास गिल के शो मुझसे शादी करो गमें आ चुके है तो इससे फैंस बहुत ज़्यादा खुश है इस शो में आते हैं सिद्धा शुकला ने जब शैनाज से शादी का सवाल किया तो सिद्धा शुकला ने जब शैनाज से शादी के सवाल किये तो सिद्धा ने उनका ऐसा जवाब दिया जिसे सुन कर आपको भी बिल्कुल यकीन नहीं होगा दूसर आपको बता दे कि सिद्धाज शुकला इस्शो में दोस्स की तौर पर आये थे सिद्धाट को देखते हैं शैनास गिलने होने गले लगा लिया था इसके बाद सिद्धाज शैनास की तारीफे करने लगे सिदाद ने कहा कि इनके अंदर एक कॉलिटी बहुत ही अच्छी है जो मुझे अच्छा लगता है कि हर किसी के अंदर होनी चाहिए हम लोगों का घर में कई बार जगड़ा हुआ लेकिन दिन खतम होते होते हम लोगों का जगड़ा भी खतम हो जाता था और अगरे दिन की शुरुआत नहीं होती थी वेल सिद्धा शुकला की अपनी लिए इतनी बाते सुनकर इतनी तारीफे सुनकर शैनास गिल तो खुश हो जाती है वो सब के सामने सिद्धा से कहती है कि तू ही अब शादी कर ले इतनी तारीफ चो कर रहा है तो जबाब में सिद्धाज उकला कहते हैं अभी देखते हैं पहले तुम यहाँ देख लो सिद्धाज के शो में एंट्री भी दमदार हुई थी शो के दौरान मनीश पॉल ने शायनास से कहा था कि आपने सुना ही होगा ना कि प्यार अंधा होता है उसी उको ध्यान में रखते हुए आज हम आपके लिए दूले का चुनाव करेंगे इसके बाद मनीश पॉल शायनास गिल की आखों में पट्टी बान देते हैं और वो लड़कों को हाथ पकड़ कर उन्हें जज़ करने की कोशिश करती है शायनास गिल जैसे ही आगे बढ़ती है और वो एक लड़के का हाथ पकड़ती है तो वो थोड़ा रुख जाती है इसके बाद शायनास गिल मनीश से कहती है ये जो आखरी वाला लड़का था ना उसे पकड़ का मुझे सिदात वाली फीलिंग आई है इसके बाल शानाज गिल आको पर बंदी-पट्टी हताती है और सिधार को देखकर बहुत खोश हो जाती है इंपैक्ट उनने देखकर उनकी आखे नम भी हो जाती है शो में सिधा ten शुकला के अलावा रश्मी देसाई भी आई थी कि वो सिद्धाव शुकला से बे इंतहा प्यार करती है तो दोस्तों इसको लेकर क्या है आपकी राय और क्या आप सिद्धाव शुकला को शहनाज गिल के स्वेमर की रुप में देखना पसंद करेंगे कमेंट करके जरूर बताए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें